नीती सवा के धल केन जा रही आ है ते जस्वी के बोखा आरा मोधी के धल केन राता हूनी बिन सुझे नारा नमस्कार आप देख रहे हैं मुझफर पुर्जिला के सग्रतना चेतर के सुझावल पुर्चोक पर समीफ है जो इनक 28 को भीम आर्मी सदस ने जाम किया है और इन लोग का एक ही नारा है कि जो आरक्षन हम लोग को पहले से बाबा साहिब भीम राम बेतकर के द्वारा दिया ग उतर पड़े हैं आज एक और भारत बंद का एलान किया गया है और सभी जगा चप्पे चप्पे पर मतलब भारत बंके खिलाप मतलब रेने 23 को जाम किया गया है और आईये पहले यहां के सुब्चिंतकों से बात करते हैं कि अखिर नेंदर मोधी मुर्दा बात नेंदर तो बताते हैं क्या हुआ बहाई आज हम लोग पूरे भारत में भारत बंदी का नारा लगाएगा और पूरे तरब से सखल है पूरे बंदी सखल है सारे जितने हिंदुस्तान के दलित भाई है सभी लोग रोट वर उतर करके नितिश कुमार के और नरेंदर मोदी के खिलाप मे सब्सक्राइब लागू करने के लिए उसको वापस लेना होगा है ऐसा सरकार में आई सासक ताना उचित नहीं है हम लोग का माना की नौमी सुची में समविधान में लगव हो और और बाबा साहब का जो बनाया गया एक एक सब्से बनाया गया चमीदान उसमें छेड़ नहीं हो नहीं तो पूरे दलीद पूरे भारत को छेड़ चार कर देगा मैं नाम हुआ मनोज पासवान सक्राव इदान स कि अधान सक्रापिय चाहिए और डलीद को बहुत सब्सक्राइब है उसमेड़ को जनी डाता है जाना यहां है तो कमानी खताइनी में खताते हैं चैनले ये को फाल्तों तो रहा टेहां णक्राव इसमार मैहां मैंग। कि क्रिम्लियर का मतलब होता है कि जिनका विकास हो गया है लेकिन मुझे अपना माना कि कोटा में कोटा जो गुसाया गया है उसको बंद करना है अभी देख रहे हैं कि बिहार सरकार में जब तेस्वी आदव और नितीज कुमार की सरकार की आरक्षन का दैरा 50-65 किया गया पिछले दरवाजे से मोधी जी उसमें केस करवा दिये फिर आरक्षन को बंद कर दिया गया बंद कर दिया गया पिधान सवाब में मामला उठा तो नितीज जी कहें कि इसको हम नौमी अनसुची में जाली करना चाहते हैं मोधी जी से हम रिक्वेस्ट करते हैं बिंती करते हैं नौमी अनसुची में इसको नहीं दर्शाया गया कितना भी ये स्टुडेंट सब परिच जबकि आरक्षन को मिला हुआ है क्या लगता है खाली आर्थिक इस्तिती श्रिफ दलीतों का नहीं परवाड का नहीं है जो फरवाड भविश में जो आरक्षन का विरोद करते थे जब से उनको 10% आरक्षन मिल गया मलाई समझके खा रहा है कि नहीं जो फ़रवार भी तो आरक्षन प्रasına में चलेगा है जो फरवार आरक्षन को गाली समझते थे आरक्षन वहीं फ़रवार जब आरक्षन पराथ कर लिए उसको मलाई समझ के चाब रहे हैं गुम गुम के और पुरे देश में समझे तो चपपा चपपा जाम किया गया है और उसके बाद क्या हुआ भाया जुल्मी जब जुल्म करेगा सत्ता के हतियारों से अगर लाटे चार्ज करेंगे हम समझेदान के खिलाप होंगे तो समझेदान के जारे में अगर लाटे चार्ज करते हैं तो यहां कोई बहुजन कमजोर नहीं है तो लगातार हम लघने के लिए तो यार भी तो है हम पीछे भी तो नहीं हट रहे है लगता है किसे जाम करने से लोगों की आवाज मतलब वहां तक पहुंचेगी सुप्रिम कोट का आवाज सुप्रिम कोट का जो फैसला था वह बदल जाएगी सरकार वह दिर्यात के ले 2 अपरिल 2018 क्या हुआ चक्का जाम से फिर वही होगा और आज हो रहा है जी अमर्जेंसी को फिरी है फिर गारी फिर दूद गारी फिरिया इंबुलेस फिरी है यह सब को फिरी आ आपको क्या मागई सब्लिए को परेकेदार ब confirming बंद करो क्रेंगर या यह ता वहें और संभिधान में संसोधन करके बैक लोग का जो है जो भी रिजर्वेशन का बैक लोग है उसे पूरा करो कोल्जियम सिस्टम से जज की भाली हो इन ही कि बाप के बाद बेटा-बेटा के बाद पोता है अस तो परने से नहीं चाचा तो परने से खली वह पढ़ता है हम नहीं कि बढ़ते हैं वह अंद्व करता है यहां अपको पूर्चों से वीडियो परशारीत कर रहे थे लोगों की संख्या दीरे बढ़ती जा रही है और सबसे अनोखा बात है कि यहां पर अगर किसी भी स्टुडेंट को एक्जाम वेगरा या कोलेज आने की है तो उनको किसी भी बरकार की गारी नहीं रोकी जाएगी प्राइब